देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पे अप्रूव्ड बाय AA, दोस्तों फाइनली जो है हमारा ए ए अप्रूव कर चुका है। और दोस्तों खुश हूँ मैं, और बहुत से कैंडिडेट मुझे ये कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरा रिजेक्ट हो गया, एक्चुअली डीए ऑफिस से मेरा रिजेक्ट कर दिया है। तो देखिए रीज़न क्या है जो रिजेक्ट कर दे रहा है, आप आपको शायद नोटिस किया गया था लेकिन आपने वो नोटिस देखा नहीं होगा और ये हो गया होगा, ठीक है। तो अभी जो है आप अपना भी चेक कर सकते हैं कि कहाँ तक आपका स्टेटस जो है अप्रूव हुआ है, और आपको देखना जरूर है कि कहीं आपका भी रिजेक्ट हुआ है कि नहीं। झारखंड छात्रवृत्ति 2021 यानी जो 20-21 के कैंडिडेट भरे हुए थे, एक्चुअली बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि उनका रिजेक्ट हुआ था। दोस्तों देखिए मेरा भी रिजेक्ट होने का चांसेस में था, लेकिन मैं एक कंडीशन किया था, मुझे एक नंबर पे मैसेज आया था, उस मैसेज को मैंने ध्यान दिया और जबकि मेरा कुछ भी गलती नहीं था फिर भी उन्होंने मुझे बोला कि आप मॉडिफाई कीजिए। तो क्या मैंने मॉडिफाई किया और देखिए कितना दिन बाद जो अप्रूव हुआ, आप पूरा वीडियो देखिए समझ जाइएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा, क्योंकि ई कल्याण या फिर कोई भी नोटिस हो झारखंड के रिगार्डिंग आपको मैं ए टू जेड सबसे पहले दूंगा। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी मैकेनिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Subscribe my channel and hit the bell icon.
तो सबसे पहले यहाँ पे the T M exam dot in जो हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है, जो आपके लिए स्पेशली बनाया गया है, ये मैं खोलता हूँ। यहाँ पे गूगल पे आपको सर्च कर लेना है। और बहुत से कैंडिडेट मुझे ये भी कह रहे हैं कि सर नोटिस कहाँ मिलेगा, तो देखिए भाई ये मेरा वेबसाइट है, यहाँ पे जो है नोटिस दे, देता हूँ मैं, और यहाँ से जो है आप जीपीएससी वगैरह जितना भी नोटिस है आप डाउनलोड कर पाइएगा। तो सबसे पहले जो हेडिंग में आपको दिख रहा है ई कल्याण झारखंड छात्रवृत्ति 2020-21 स्टेटस चेक करें। तो चलिए मैं यहाँ पर दिखा भी दूंगा और क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही है मैं आपको वहीं पे जाके क्लियर करूंगा। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगर मैं होम पे क्लिक करता हूँ, अभी बाद में आप स्टेटस चेक कीजिएगा, पहले होम पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो देखिए होम पे क्लिक कीजिएगा तो सबसे नीचे में देखिए जिसका भी रिजेक्ट हो रहा है, एक्चुअली जो भी भाई साहब का रिजेक्ट हो रहा है एक्चुअली वो कारण क्या है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए क्या बताया गया है, post matric with in state और आउटसाइड स्टेट। यहाँ पे आपको 15 दिन के लिए जो है कुछ आपको बताया जाएगा कि आपका जो है नंबर, बैंक पासबुक जो भी है डिटेल आपको फिर से फिलअप करना है। यहाँ देखिए क्या लिखा गया है, post matric within state and outside state application update bank detail services available in student login, student application for academic year, चाहे वो 2019-20 वाला हो या फिर 20-21 वाला हो, will have the status as application pending at D W officer with reason is your bank number is not seeded with your Aadhaar number. कह रहा है कि आपका जो नंबर है वो आधार से लिंक नहीं है। देखिए मेरा जब डीए अप्रूव हुआ था उसी समय मुझे एक मेल किया गया और एक मुझे नंबर किया गया, मुझे एक मैसेज किया गया। उस मैसेज में साफ साफ ये बताया गया था कि आप जाके अपने आधार नंबर अपडेट कीजिए, आपका जो मोबाइल रजिस्टर नहीं है। मैं कंफ्यूज हो गया, तो ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है फिर भी ऐसा क्यों आया।
फिर मैंने यहाँ पे जो है आया और आके देखिए यहाँ पे क्लिक किया, students are advise to give their Aadhaar linked bank account number while applying, students are check their Aadhaar linked bank account. यहाँ पे मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद वो जो है हमारा साइट खुला, वहाँ पे मैंने आधार नंबर डाला और वहाँ पे डाला तो यहाँ पे ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन ले लिया मेरा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं दिखाता हूँ सबसे पहले मैं अपना लॉगिन करके, तो स्टूडेंट्स लॉगिन पे मैं जाता हूँ और सबसे पहले वहाँ पे दिखाता हूँ और बाकी का प्रोसेस भी आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है हमारा स्टेटस जो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्या बताया गया था, update your registration mobile number, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपडेट तो किया नहीं, यहाँ जो था मेरा, यहाँ पे मेरा एक ऑप्शन और खुल गया था नंबर अपडेट करने का, जो मोबाइल नंबर है अपडेट करने का, है ना। और यहाँ पे जो है लिंक को वेरिफिकेशन करने का, तो मुझे यहाँ पे वेरिफिकेशन करना पड़ा जबकि मेरा किया हुआ था पहले से ही, ठीक है। और आपका अगर रिजेक्शन कर दिया है दोस्तों तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और रिजेक्शन का रीज़न आप देखिएगा कि क्यों आपका रिजेक्शन किया गया है, ठीक है। और यदि अभी आपका अभी अभी अगर रिजेक्ट हुआ है डी ऑफिसर के थ्रू से, तो आप जो है आप ऑफिशियल वेबसाइट में रेगुलर आइए और आके वहाँ पे चेकआउट कीजिए और जो भी आपका गलती है वो आप सुधार करने का एक मौका देगा ही देगा, डायरेक्ट किसी का भी रिजेक्शन नहीं डालेगा, ठीक है। अभी मैं एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लियर यहाँ क्लिक करता हूँ और देखिए मैं यहाँ पे दो चीज़ आपको दिखाऊंगा। एक्चुअली मैंने 2015 में भी ये भरा हुआ था और अभी 2020-21 का सेशन है तो इसका भी मैं भर रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए ये पेज खुल गया है, यहाँ पे मैं सेशन अपना दिखा देता हूँ, एकेडमिक सेशन 2020-21, ठीक है ना। देख सकते हैं मेरा नाम शंभू कुमार धीवर है और देख सकते हैं यहाँ पे जो है final approved by A officer. दोस्तों किसी का जल्दी किसी का बाद में, मैंने जैसा कहा था, ठीक है ना, किसी का दो दिन बाद किसी का दो दिन पहले। तो देखिए ए ए अप्रूव तो हो गया है, अब कुछ ही दिन बाद जो मेरे अकाउंट में पैसा आपको क्रेडिट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मेरा भी यहाँ पे जो है मुझे भी बोला गया था कि आपको जब अपना नंबर अपडेट करना है और आधार लिंक से एक्टिवेट करना है तभी जो है आपका आगे का प्रोसेस क्लियर होगा। तो मैं कन्फ्यूज हो गया था भाई मुझे ऐसा क्यों बता दिया था, ठीक है ना। फिर मैंने देखा कि नहीं मुझे करना पड़ा, फिर जाके मैंने वहाँ से किया और देखिए मैं दिखा देता हूँ ऐसा मुझे क्यों बताया गया था। मैंने 2015-16 में भी एक्चुअली भरा हुआ था, देखिए 2015-16 में दिखाता हूँ मैं, देख सकते हैं 2015-16 में भी भरा था और उस समय मुझे 33,000 लगभग मिला था, 33,000 दोस्तों, तब मैं डिप्लोमा कर रहा था तब मुझे मिला था, है ना। अभी जो सेशन है मेरा देख सकते हैं 2020-21 और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी आज यहाँ सेशन देखिए आप, है ना, यहाँ सेशन देखिए और यहाँ पे नाम देखिए, मेरा नाम है शंभू कुमार धीवर और यहाँ से आप देखिए ए अप्रूव्ड हो चुका है, है ना। जिसका भी रिजेक्ट हुआ हो गया है वो जाके देख सकते हैं, जो भी आपको सुधार करने का एक बार मौका देता ही देता है। अगर फिर भी आप गलती कर देते हो तो उस केस में आपका रिजेक्ट हो जाता है। देखिए रिजेक्ट होने का बहुत चांसेस है, जैसे कि मान लीजिए उसी केस में रिजेक्ट होगा जब आप मान लीजिए आपको जाति आवासीय आय आपको डालने बोला है और फिर से आपको पंद्रह दिन का समय देगा, अगर उस बीच में आप नहीं बना पाए फिर से आप डालेंगे तो आपका गलत ठहरा जाएगा और आपका रिजेक्ट होना ही होना है उस केस में, ठीक है। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें चैनल को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you very much for watching this video.